नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। हमारा चैनल अगर आपको पसंद आए तो कृपया करके चैनल को ज्वाइन करें, चैनल की मेंबरशिप लें और हो सके तो सुपर थैंक्स भी जरूर करें। अब हम खबर पे आते हैं। खबर दरअसल ये है कि बहुत 15 जनवरी 15 नवंबर 2000 को प्रकाश में आए झारखंड के अंदर अब तक छह मुख्यमंत्री बने और छह में से तीन मुख्यमंत्री अब तक जमीन घोटाले के आरोपों में गिरफ्तार हो चुके हैं। इन गिरफ्तार लोगों में शिबू सोरेन यानी कि हेमंत सोरेन के पिता शिबू सोरेन भी शामिल हैं। छह घंटे तक कल पूछताछ के बाद जिस तरीके से हेमंत सोरेन को ईडी ने जमीन के एक कथित जमीन के घोटाले में गिरफ्तार किया, ये सचमुच बहुत बड़ा एक मामला था। और सही मामलों में बताया जाए कि कई महीने से ये पूरा ड्रामा ईडी और हेमंत सोरेन के बीच में खेला जा रहा था। अभी इससे पिछली बार जब ईडी ने उनसे छह घंटे पीछे पूछताछ की थी, तब हेमंत सोरेन ने ईडी के अधिकारियों को बाकायदा घिरवाने की और जो अधिकारी कहते हैं मरवाने की भी पूरी कोशिश की थी। और इसके बाद वहां पर इतना मामला बढ़ गया था कि जो होम मिनिस्ट्री है उसको सीआरपीएफ भी भेजनी पड़ी थी। ये तब हुआ जब ईडी के अधिकारियों ने अपनी जान का खतरा होने होने की बात कहकर जगह-जगह पर होम मिनिस्ट्री से मदद मांगी और अपने आप को बचाने की गुहार लगाई थी। अब हम आपको बताते हैं कि हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करने के बाद अब ये जो 15 नवंबर 2000 को अस्तित्व में आए झारखंड के अंदर जब अब तक छह सी, नेता सीएम बने और इनमें से तीन को गिरफ्तारी तीन की हो चुकी है। ढाई दशक के अपने इतिहास में झारखंड में अब तक छह मुख्यमंत्री बने हैं, इनमें से तीन गिरफ्तार हो चुके हैं। हेमंत सोरेन से पहले उनके पिता शिबू सोरेन गिरफ्तार हुए, मधु कोड़ा गिरफ्तार हुए और बाबूलाल मरांडी भी गिरफ्तार हुए थे। अर्जुन मुंडा और रघुवर दास को ऐसी स्थिति का सामना नहीं करना पड़ा। तीनों ही ये जो मुख्यमंत्री थे ये भारतीय जनता पार्टी के सीएम थे। हम आपको अब बताते हैं कि मधु कोड़ा को क्यों गिरफ्तार, क्यों जेल जाना पड़ा था।
मुख्यमंत्री रहते हुए मधु कोड़ा भ्रष्टाचार के केस में फंस गए थे। 2006 से 2008 तक यूपीए के साथ गठबंधन सरकार चलाने वाले मधु कोड़ा को जेल जाना पड़ा था। उन पर मनी लॉन्ड्रिंग और आय से अधिक संपत्ति का आरोप था, लेकिन कोड़ा कथित तौर पर माइनिंग घोटाले में शामिल थे, जो कि कोयले की खदानों के आवंटन के बदले कोड़ा ने सीएम रहते हुए रिश्वत ली थी, बहुत मोटी रिश्वत ली थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक कोड़ा और उनके सहयोगियों ने इस तरह से चार हज़ार करोड़ रुपए कमाए। एक मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनकी 144 करोड़ रुपए की संपत्ति भी जब्त की गई थी। 2009 में गिरफ्तारी के बाद कोड़ा को 2013 में जमानत मिल गई। 2017 में उन्हें दोषी करार दे दिया गया और 25 लाख जुर्माने के साथ तीन साल की सजा सुनाई गई थी। उन्हें हवाला लेन देन के चार और केस और आय से अधिक संपत्ति वाले मामले में भी दोषी करार दिया गया था। यह था कोड़ा का रिकॉर्ड, मधु कोड़ा का रिकॉर्ड। शिबू सोरेन भी गिरफ़्तार हो चुके हैं। अब हम आपको बताते हैं शिबू सोरेन के साथ क्या हुआ। हेमंत सोरेन के पिता और पूर्व सीएम शिबू सोरेन को भी गिरफ़्तार किया जा चुका है। शिबू सोरेन को दिल्ली की एक अदालत ने 5 दिसंबर 2006 को आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में उनके निजी सचिव शशिनाथ झा की हत्या के मामले में उन्हें दोषी बताया गया था। शिबू सोरेन उस वक्त मनमोहन सिंह सरकार में कोयला मंत्री हुआ करते थे। हालाँकि 2007 में दिल्ली हाईकोर्ट ने शिबू सोरेन को बरी कर दिया था और सबूतों के अभाव को लेकर सीबीआई की खिंचाई भी की थी। अप्रैल 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने भी दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा, यानी कि शिबू सोरेन छूट गए थे। अब इसके बाद जो आता है, जिन सात आरोपियों को गिरफ़्तार किया गया था उनमें दो आ, दो अफसर दो अफसर अली और भानु प्रताप सरकारी कर्मचारी थे। अफसर अली सरकारी अस्पताल में ग्रेड थ्री के कर्मचारी हैं, जबकि Bhanu Pratap revenue sub inspector थे। बाकी सभी लैंड माफिया से जुड़े थे और फर्जी दस्तावेजों के आधार पर ज़रिए इन्होंने जमीनों की बिक्री में शामिल होकर ये बड़ा घोटाला किया था। अब इसमें खरीद फरोख्त कैसे हुई? ईडी ने जाँच के दौरान पाया कि सेना की ज़मीन का असली मालिक प्रदीप बागची को दिखाने के लिए लैंड माफियाओं ने बिचौलियों और नौकरशाहों से मिलकर यह काम किया था। जाँच में ईडी को पता चला कि एक फर्जी दस्तावेज़ बनाया गया, इसे 1932 का दिखाया गया। इसमें लिखा था कि ये ज़मीन प्रफुल्ल बागची ने सरकार से खरीदी थी।
नब्बे साल बाद, जी हाँ, बहुत बड़ा टाइम है ये, नब्बे साल के बाद 2021 में प्रफुल्ल बागची के बेटे प्रदीप बागची ने ये जमीन कोलकाता की Jagat Bandhu tea estate limited company को बेच दी थी। ये सारा घोटाला जो टी टी स्टेट जो थे उसके जो डायरेक्टर थे दिलीप घोष, लेकिन जांच में पता चला कि जमीन असल में अमित अग्रवाल नाम के शख्स को मिली। अमित अग्रवाल कथित तौर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबी बताए जाते हैं। पिछले साल जून में ईडी ने दिलीप घोष और अमित अग्रवाल को गिरफ्तार कर लिया था। इस सारे इस सारे मामले के बाद जब इन सबसे पूछताछ की गई तो इसके पीछे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का हाथ पता चला और जो मुख्य साजिश करता थे इस जमीन को हड़पने के लिए, सारी साजिश और सारा जो ताना बाना बुना गया था वो हेमंत सोरेन ने ही बुना था। यानी कि सेना की जमीन हड़पने से भी नेताजी बाज नहीं आए। बहुत बड़ी बात है। आप समझिए कि कोई भी आदमी जिसको ईडी गिरफ्तार करती है या कोई भी जांच एजेंसी गिरफ्तार करती है, वो इतना इनोसेंट नहीं होता है, क्योंकि ये नेता है, ये गिरगिट इनसे शर्माता है, ये ऐसे रंग बदलते हैं कि बस पूछिए मत, इंसान तो इनसे धोखा खा ही जाता है और हम सब इंसान हैं। जनता को धोखा देने के लिए ये गिरगिट रूपी नेता बार-बार रंग बदलते रहते हैं। अरविंद केजरीवाल साहब को तो आपने देखा ही है, कितना रंग बदलते हैं, कितना गिरगिट गिरगिट दिल्ली के अंदर आज के टाइम में गिरगिट पाए नहीं जाते हैं, क्योंकि वो सभी शर्मा कर दिल्ली छोड़कर भाग चुके हैं। कहाँ चले गए ये पता नहीं है, जमीन के नीचे छिप गए या आसमान में उड़ गए, ये समझ नहीं आया, क्योंकि सबसे बड़ा गिरगिट अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी दिल्ली के अंदर सत्ता में आ चुकी थी। और आज वो जिस तरीके से बार-बार अपने आप को इनोसेंट दिखाते हैं, आप उन्होंने इतना काम कर दिया, सत्तर साल में नहीं हुआ है, लेकिन काम दिल्ली के अंदर कुछ नहीं हुआ है। दिल्ली जाम से परेशान है, दिल्ली पानी से परेशान है, दिल्ली बिजली से परेशान है। दिल्ली को फ्री का सौदा बांटने का, फ्री की रेवड़ियों का, मुफ्त की रेवड़ियों का जिस तरीके से लालच दे देकर वो सत्ता चला रहे हैं, हमारा दावा है, आपके सामने हम दावा करते हैं कि अगर अरविंद केजरीवाल ये मुफ्त की रेवड़ियों का झांसा देना बंद करे तो उनको चार वोट अगर दिल्ली के अंदर मिल जाए तो दावे से कह सकते हैं, क्योंकि दिल्ली के अंदर कोई काम नहीं हुआ। सिर्फ इस फ्री मुफ्त की रेवड़ियों को हटा लिया जाए तो अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी जमीन पर आ जाएगी। बहुत बड़ी बात है। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।